सब्सक्राइब कीजिए Success career चैनल को और घंटी बटन को दबाइए लेटेस्ट वीडियो देखने के लिए हमारा सबसे पहले।
इस वीडियो में जा रहे हैं main part of an engine, engine के मेन पार्ट के बारे में पढ़ने, इंजीनियरिंग इंजन कंपोनेंट के बारे में पढ़ने जा रहे हैं और ये आपके लिए बहुत ही उपयोगी है, थ्योरी है। आइए देखते हैं। देखिए ये अभी इंट्रोडक्शन है, यहाँ पे हम क्या-क्या पढ़ेंगे इस वीडियो में। तो हम इस वीडियो में पढ़ेंगे सिलेंडर ब्लॉक के बारे में, cylinder head के बारे में, पिस्टन हेड पिस्टन के बारे में, कनेक्टिंग रॉड के बारे में, पिस्टन पिन और गजन पिन के बारे में, crankshaft, flywheel, camshaft, rocker arm, spark plug, ignition device, carburettor और manifold, air filter, oil filter आदि के बारे में पढ़ेंगे जो इंजन के मुख्य भाग हैं। तो आइए हम स्टार्ट करते हैं cylinder head से। cylinder head हमारा पहला टॉपिक है। देखिए cylinder head जो है, सिलेंडर ब्लॉक, cylinder head तथा क्रैंककेस, यह तीन पार्ट ऑटोमोबाइल इंजन के नींव होती हैं। सिलेंडर ब्लॉक प्राय ग्रे कास्ट आयरन का बना होता है। सिलेंडर ब्लॉक के अंदर लाइनर अलग से फिट किए जाते हैं जो घिसने पर बदल दिए जाते हैं। ये देखिए चित्र में ये सिलेंडर ब्लॉक का फिगर दिखाया गया है। सिलेंडर लाइनर विशिष्ट मिश्र धातु के बने होते हैं। लाइनर जो होते हैं दो प्रकार के यूज करते हैं हम लोग। पहला जो होता है वेट लाइनर और दूसरा ड्राई लाइनर। वेट लाइनर यह कूलिंग जल के संपर्क में रहता है और ड्राई लाइनर यह कूलिंग जल के संपर्क में नहीं रहता। आइए सिलेंडर ब्लॉक के बारे में और भी जानें। देखिए क्रैंकशाफ्ट सिलेंडर ब्लॉक में कसा जाता है। ऑटोमोबाइल इंजन में पोपेट वाल्वों का प्रयोग होता है। सिलेंडर के अंदर की सतह सही तरीके से ग्राइंडिंग तथा होनिंग द्वारा शीशे की तरफ फिनिशिंग किया जाता है, जिसे मिरर फिनिशिंग कहते हैं। इंजन के बाहर के पार्ट को लैपिंग द्वारा फिनिशिंग किया जाता है। सिलेंडर ब्लॉक के मुख्य तीन भाग हैं। पहला जो है सिलेंडर, जिसमें पिस्टन चलता है। दूसरा है पोर्ट से ओपनिंग, ये टू स्ट्रोक इंजन के लिए होता है। और तीसरा जो होता है पासेज, जो ठंडा पानी बहाने के लिए होता है, बहने के लिए होता है। नोट एक चीज़ याद रखिए, सिंगल सिलेंडर इंजन के सिलेंडर के चारों तरफ फिन्स लगे होते हैं। सिंगल सिलेंडर के चारों तरफ फिन्स लगे होते हैं। तो सिलेंडर ब्लॉक आपने फिगर में भी देख लिया, फिगर में ये सिलेंडर ब्लॉक के। नेक्स्ट टॉपिक पे चलते हैं। नेक्स्ट टॉपिक है हमारा पिस्टन। तो देखिए चित्र में हमने पिस्टन दिखाया है और ये पिस्टन रिंग नीचे दिखाया है। तो ये पिस्टन है और पिस्टन रिंग के बारे में हम डिटेल से पढ़ेंगे। देखिए क्या होता है, पिस्टन इंजन का महत्वपूर्ण भाग है। रासायनिक ऊर्जा को संपीड़न की सहायता से यांत्रिक ऊर्जा में परिवर्तित करता है। पिस्टन सिलेंडर के अंदर ऊपर नीचे चलता है। पिस्टन की परिधि पर, पिस्टन की परिधि यानी कि ये चारों तरफ ऐसे गोल में होगा, परिधि पर पिस्टन रिंग लगी रहती है, पिस्टन रिंग लगी होती है। जब पिस्टन सिलेंडर में ऊपर नीचे चलता है तो यह रेसिप्रोकेटिंग मोशन कनेक्टिंग रॉड द्वारा क्रैंकशाफ्ट की वृत्तीय गति में परिवर्तित होता है, जो कि ट्रांसमिशन सिस्टम में गाड़ियों के पिछले पहियों को गति प्रदान करती है।
तो देखिए ये हमारा जो पार्ट है ये वाला, ये हमारा पिस्टन रिंग है। ये दो प्रकार के होते हैं। पिस्टन के लगातार चलने के कारण पिस्टन के स्कर्ट पर घर्षण होता है। कनेक्टिंग रॉड के छोटे सिरे के लिए यह गाइड का काम करता है। फ्यूल के जलने से जो प्रेशर बनता है उसे यह ग्रहण करता है और क्रैंक शाफ्ट तक पहुंचाता है। गैस सिलेंडर के अंदर गैस टाइट प्लग की तरह कार्य करता है पिस्टन, जिससे अधिक दाब की गैस का कंबस्शन चैम्बर के क्रैंक केस से लीक नहीं करती। पिस्टन प्रायः कास्ट आयरन या एल्यूमिनियम मिश्र धातु के बनाए जाते हैं। उच्च दबाव तथा तापक्रम पर कार्य करने की क्षमता पिस्टन में होनी चाहिए। पिस्टन और सिलेंडर के बीच घर्षण कम होनी चाहिए। पिस्टन और कनेक्टिंग रॉड के छोटे छिद्र को गजन पिन से जोड़ा जाता है। पिस्टन क्लियरेंस प्रायः 0.025 mm से 0.100 mm तक होता है। अब देखिए हम पढ़ेंगे पिस्टन रिंग के बारे में। पिस्टन रिंग होता क्या है? देखिए मैंने बताया पिस्टन रिंग ये है। पिस्टन रिंग दो प्रकार के होते हैं, कंप्रेसर रिंग, आयर रिंग। इनका अलग अलग कार्य होता है तो वो भी देखेंगे। देखिए पिस्टन की परिधि पर खांचों में या हाथों में, वो पीडीएफ में गलत थोड़ा हो गया है, यहाँ खांचों में रिंग लगी रहती है जिन्हें पिस्टन रिंग कहते हैं। यह दो प्रकार के होते हैं, पहला जो होता है कंप्रेसर रिंग होता है और दूसरा आयर रिंग होता है। कंप्रेसर रिंग गैस दाब को सील करता है और आयर रिंग स्नेहन तेल को ऊपर जाने से रोकता है। आयर रिंग में छिद्र होते हैं जिससे स्नेहक तेल निकालते हैं। पिस्टन रिंग ढलवा लोहा का मिश्र धातु की बनी आयताकार सेक्शन की चूड़ी की तरह गोल होती है। जो पिस्टन रिंग होता है ढलवा या मिश्र धातु का बना होता है, ये आयताकार सेक्शन का होता है और चूड़ी की तरह गोल होती है। अब पढ़ेंगे हम पिस्टन रिंग के कार्य के बारे में। पिस्टन रिंग का कार्य क्या होता है? ये लुब्रिकेटिंग ऑयल का बहाव कंट्रोल करती है और इन्हें कंबस्शन चैम्बर में जाने से रोकती है। पिस्टन हेड से सिलेंडर की दीवार में उष्मा बहने के लिए रास्ता बनाने देता है। यह पिस्टन और सिलेंडर के बीच प्रेशर सील बनाए रहती है जिससे कंबस्शन चैम्बर में हाई प्रेशर गैस क्रैंक के केस से लीक नहीं करती। अब है कनेक्टिंग रॉड। अब कनेक्टिंग रॉड बहुत ही इंपॉर्टेंट होता है। देखिए ये चित्र में कनेक्टिंग रॉड को दिखाया गया है। कनेक्टिंग रॉड क्या होता है? देखिए कनेक्टिंग रॉड पिस्टन और क्रैंक शाफ्ट को जोड़ती है। इसका छोटा सिरा पिस्टन से जुड़ा होता है, यानी कि इसको छोटा सिरा को स्मॉल एंड और बड़े सिरे को बिग एंड बियरिंग कहते हैं, स्मॉल एंड बिग एंड, ठीक है, तो जुड़ा होता है। और बड़ा सिरा क्रैंक पिन से जुड़ा रहता है। बड़ा सिरा ये है जिसे हम बिग एंड कहते हैं और ये small end. Connecting rod I section के होता है और फोर्ज स्टील की बनी होती है। आई सेक्शन मतलब आई की तरह, आई के आकार में। यह पिस्टन के रेखीय गति को क्रैंक शाफ्ट के वृत्तीय गति में बदलता है। कनेक्टिंग रॉड के छोटे छिद्र में गोल बियरिंग तथा बड़े छिद्र में फ्लैट बियरिंग होते हैं।
कनेक्टिंग रॉड में आयल छिद्र होता है। कनेक्टिंग रॉड जो होता है उसमें आयल छिद्र होता है। कनेक्टिंग रॉड जो होता है छोटा सिरा पिस्टन के साथ ऊपर नीचे गति करता है और कनेक्टिंग रॉड का बड़ा वाला सिरा यानी कि बिग एंड क्रैंक शाफ्ट के साथ ऊपर नीचे होता है। एयर क्लिप इसमें लगा होता है, पिस्टन में कटे खांचे में लगा होता है, जिससे वो पिस्टन पिन सिलेंडर की सतह से स्पर्श करने से रोकती है। स्मॉल एंड में पिस्टन पिच के लिए कांसे का बियरिंग लगा होता है।
देखिए पिस्टन पिन के बारे में हम जानना चाहेंगे कि पिस्टन पिन होता क्या है। जैसा फिगर में ये दिखाया है यही पिस्टन पिन है, ठीक है। गजन पिन भी इसको बोलते हैं या रिस्ट पिन भी बोलते हैं। पिस्टन पिन तीन नाम है इसके। तो पिस्टन पिन को गजन पिन या रिस्ट पिन भी कहते हैं। एक गजन पिन हो गया, दूसरा पिस्टन पिन हो गया और तीसरा गजन पिन हो गया, और ऐसे ही तीन नाम होते हैं। यह पिस्टन को कनेक्टिंग रॉड्स के स्मॉल एंड से जोड़ती है। यह स्टील की बनाई जाती है और इसकी सतह को केस हार्डनिंग द्वारा हार्ड कर देते हैं, जिससे यह घिसाव अवरोधी हो जाता है। पिस्टन पिन पिस्टन पिन अधिकतर खोखली होती है। देखिए ये खोखली दिखाई गई है यहाँ पे गोल में। तो इस प्रकार हमारा पिस्टन पिन होता है। इसे किस नाम से जानते हैं? पिस्टन पिन और गजन पिन और रिस्ट पिन, तीन नामों से जानते हैं पिस्टन पिन को। उसके बाद आता है हमारा क्रैंक शाफ्ट। ये फिगर में दिखाया गया है। क्रैंक शाफ्ट बहुत ही इम्पोर्टेंट पार्ट होता है ऑटोमोबाइल में, क्योंकि ये ट्रांसमिशन सिस्टम में पहला भाग होता है जिससे हमारा पिस्टन से गति इस पर पारित किया जाता है। तो देखिए क्रैंक शाफ्ट और कैम शाफ्ट टाइमिंग चेन या बेल्ट से जुड़ा होता है। पावर ट्रांसमिशन सिस्टम में क्रैंक शाफ्ट ही पहला पार्ट जिस पर पिस्टन का रिसिप्रोकेटिंग मोशन कनेक्टिंग रॉड की सहायता से वृत्तीय गति में परिवर्तित होता है। क्रैंक शाफ्ट मिश्र इस्पात से कास्टिंग या फोर्जिंग द्वारा बनाई जाती है, जिस पर ऊष्मीय उपचार किया जाता है। क्रैंकशाफ्ट और कैमशाफ्ट एक दूसरे के समांतर होते हैं। क्रैंकशाफ्ट फोर्ज स्टील का बना होता है। क्रैंकशाफ्ट इस पर ग्राइंडिंग तथा मशीनिंग द्वारा कनेक्टिंग रॉड तथा मेन बियरिंग के जर्नल बनाए जाते हैं। क्रैंकशाफ्ट और कैमशाफ्ट गियर अनुपात टू रेशियो वन होता है, ये इंपॉर्टेंट है। क्रैंकशाफ्ट में ड्रिलिंग द्वारा आयल पैसेज बनाए जाते हैं, जिनमें से होकर आयल मेन बियरिंग से कनेक्टिंग रॉड बियरिंग तक जाता है। क्रैंकशाफ्ट के विभिन्न भाग हैं, जैसे crank pin, web, balancing, weight, main journals तथा जर्नल्स। ये कनेक्टिंग शाफ्ट के विभिन्न भाग हैं। क्रैंकशाफ्ट के आगे के सिरे पर फैन बेल्ट पर स्प्रोकेट, वाइब्रेशन डैम्पर तथा फैन बेल्ट पुल्ली लगी होती है। इसके पिछले सिरे पर यानी क्रैंकशाफ्ट के पिछले सिरे पर फ्लाईव्हील लगी होती है।
ये है हमारा क्रैंकशाफ्ट, आप फिगर में देख सकते हैं। उसके बाद आता है हमारा फ्लाई व्हील। तो फ्लाई व्हील क्या कैसा होता है, देखिए कहाँ लगा होता है। फ्लाई व्हील स्टील का बना हुआ एक भारी पहिया होता है। यह क्रैंकशाफ्ट के पिछले सिरे पर चढ़ा होता है। सिलेंडरों की संख्या तथा इंजन की बनावट पर फ्लाई व्हील का आकार निर्भर करता है। इंजन स्टार्ट करते समय यह स्टार्टिंग मोटर के पिनियन से मिला रहता है। क्रैंकशाफ्ट से शक्ति प्रवाह एक समान नहीं होती, जिसके लिए फ्लाई व्हील की आवश्यकता पड़ती है, जिसे गति एक समान देता है। फ्लाई व्हील अपने जड़त्व के कारण क्रैंकशाफ्ट की स्पीड समान रखता है। जब पावर स्ट्रोक में शक्ति बढ़ता है तो फ्लाई व्हील इसे ग्रहण करता है और जब अन्य तीन स्ट्रोक में शक्ति घटती है तो फ्लाई व्हील उसे दे देता है। फ्लाई व्हील की परिधि पर दांते कटे होते हैं, यह गियर की तरह काम करता है फ्लाई व्हील। उसके बाद आता है कैमशाफ्ट। तो फिगर में दिखाया गया है जो ये कैमशाफ्ट है और ये कैमशाफ्ट फोर्ज इस्पात का बना होता है। कैमशाफ्ट में कैम लोब लगे रहता है। कैम लोब जो ऊपर की तरफ ये निकला हुआ पार्ट है वो होता है। फ्यूल पंप को कैमशाफ्ट द्वारा ऊर्जा प्राप्त किया जाता है। कैमशाफ्ट क्रैंकशाफ्ट के प्रत्येक दो चक्कर पर एक बार बनता है, यानी कि कैमशाफ्ट जो है क्रैंकशाफ्ट के प्रत्येक दो चक्कर पर एक बार ये गति करता है। उसके बाद आता है हमारा रॉकर आर्म। ये कहाँ लगा होता है? हमारा कैमशाफ्ट पे ही लगा होता है। यह कैम लोब से त्रिज्यीय गति प्राप्त कर पोपेट वाल्व को रेखीय गति प्रदान करता है। रॉकर आर्म की सहायता से वाल्व खुलते हैं, परंतु वाल्व बंद स्प्रिंग की सहायता से होती है। रॉकर आर्म किसके सहायता से खुलता है? तो कैमशाफ्ट की सहायता से खुलता है और परंतु बंद स्प्रिंग की सहायता से होता है। रॉकर आर्म रॉकर शाफ्ट में लगा होता है। रॉकर आर्म किसमें लगा होता है? रॉकर शाफ्ट में। और रॉकर आर्म दोलन उत्तोलक है। यहाँ पे अलार्म टाइपिंग हो गया है बाई मिस्टेक, यहाँ पे आर्म बना दीजिएगा। तो रॉकर आर्म दोलन उत्तोलक है। रॉकर आर्म प्रथम श्रेणी का उत्तोलक है। रॉकर आर्म कैपशाफ्ट की सहायता से चलता है। ठीक है, यहाँ पे जो गलतियाँ हुई हैं इसको रॉकर बना लीजिए और इसको आर्म बना लीजिए, लॉ काट दीजिए, आर्म हो जाएगा। ठीक है, उसके बाद चलते हैं next slide. Air filter. Air filter जैसा कि फिगर में ये दिखाया गया है, ये एयर एयर फिल्टर है। ये क्या होता है देखिए, एयर फिल्टर रेशेदार पदार्थ से बनाया जाता है। ये जो है किससे बनाया जाता है? रेशेदार पदार्थ से।
और रेशेदार पदार्थ से बनता है जो हवा को जाने से पहले साफ कर सिलेंडर में भेजता है। ये एयर फिल्टर रेशेदार पदार्थ से बनाया जाता है जो हवा को जाने से पहले साफ कर सिलेंडर में भेजता है। यह इंटेक मैनिफोल्ड से लगा होता है। एयर फिल्टर किससे लगा होता है? इनलेट मैनिफोल्ड से। उसके बाद आता है हमारा आयल फिल्टर। जैसा कि यहाँ फिगर में दिखाया गया है आयल फिल्टर, एक मिनट दिखाता हूँ, ये है आयल फिल्टर। तो आयल फिल्टर का कार्य क्या होता है? यह स्नेहक तेल को साफ कर इंजन को प्रदान करता है। इंजन के लगातार चलते रहने से आयल में फिल्टर के कारण अशुद्धियाँ आ जाती हैं जो फिल्टर की सहायता से दूर किया जाता है। ओके, उसके बाद आता है हमारा फ्यूल फिल्टर। फ्यूल फिल्टर होता क्या है? ये फ्यूल को फिल्टर करता है। फ्यूल फिल्टर फ्यूल पंप के में लगा होता है। वाहनों में प्रायः दो प्रकार के फ्यूल पंप लगे होते हैं, पहला प्राथमिक फ्यूल पंप फिल्टर और दूसरा द्वितीयक फ्यूल फिल्टर। ठीक है, तो फ्यूल फिल्टर दो प्रकार के होते हैं, एक पेपर टाइप होता है, एक वायर टाइप। पेपर टाइप में पेपर और वायर टाइप बना होता है, ये हमारा फ्यूल को फिल्टर करते हैं। उसके बाद हम आता हमारा आया स्पार्क प्लग। स्पार्क प्लग ये फिगर में दिखाया गया है, ये स्पार्क करता है ना, स्पार्क प्लग पेट्रोल इंजन में लगा होता है। यह पेट्रोल बाकी मिश्रण को चरण में सहायता करता है। जब स्पार्क प्लग बीस हज़ार से पच्चीस हज़ार वोल्ट गुजरती है, जब स्पार्क प्लग से बीस हज़ार से पच्चीस हज़ार वोल्ट गुजरती है तो एयर गैप की वजह से स्पार्क होता है, जो हवा ईंधन के मिश्रण को जलाने में सहायक होता है। यहाँ पे एक चीज़ गलत मिस्टेक हो गया है, यहाँ पे पेट्रोल और ईंधन होगा ना, पेट्रोल और ईंधन, ईंधन को जलाने में सहायता करता है ना, यह पेट्रोल और ईंधन के मिश्रण को जलाने में सहायता करता है। तो ये स्पार्क प्लग था। नेक्स्ट स्लाइड, नेक्स्ट स्लाइड है हमारा फायरिंग आर्डर। फायरिंग आर्डर क्या होता है कि पिस्टनों को मल्टी सिलेंडर इंजन के विभिन्न सिलेंडरों में जिस क्रम में फायरिंग होता है उसे ही फायरिंग आर्डर कहते हैं। मल्टी सिलेंडर इंजन के विभिन्न सिलेंडरों में जिस क्रम से फायरिंग आर्डर होता है उसे फायरिंग आर्डर कहते हैं। उचित फायरिंग आर्डर से इंजन में कंपन कम होता है, इंजन संतुलित चलता रहता है और पावर फ्लो समान रहता है। तो फायरिंग आर्डर के बहुत से लाभ हैं, जो इंजन कंपन कम करेगा, इंजन संतुलित से चलेगा और पावर फ्लो समान रूप से होता रहता है। तो तीन सिलेंडर इंजन के लिए फायरिंग आर्डर क्या होता है? One three one three two. उसके बाद फोर सिलेंडर इंजन के लिए हमारा फायरिंग आर्डर क्या होता है? वन थ्री फोर टू या वन टू फोर थ्री।
उसके बाद हमारा अगर बात करें four cylinder horizontal opposed engine कैसा फायरिंग आर्डर होता है तो वन फोर थ्री टू का होता है। उसके बाद बात करें अगर सिक्स सिलेंडर इंजन की, तो सिक्स सिलेंडर इंजन में फायरिंग आर्डर कैसे होता है, one three five six two four, one four two six three five, one three two six four five और one two four six five three. उसके बाद एट सिलेंडर की बात करें तो एट सिलेंडर में फायरिंग आर्डर कैसे होता है, देखिए one six one six sorry one six two five eight three seven four या one four seven three eight five two six, ये फायरिंग आर्डर होते हैं एट सिलेंडर के। तो यहाँ पे विभिन्न टाइप के सिलेंडर इंजन के फायरिंग आर्डर के बारे में दिया गया है जो आप याद कर सकते हैं, क्योंकि अक्सर एक दो क्वेश्चन ज़्यादातर फोर सिलेंडर इंजन का आप याद रखिए और सिक्स सिलेंडर का, बाकी तो वन थ्री टू ऐसे ही याद रहेगा। एट सिलेंडर का बहुत कम एग्जाम में पूछता है, लगभग ना के बराबर। तो हमें उम्मीद है कि ये वीडियो आपको पसंद आया होगा। तो अगर आपको ये वीडियो पसंद आया होगा तो प्लीज़ लाइक करें और अपने दोस्तों को भी शेयर करें, और अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब करें Success career चैनल को। Okay, thank you for watching.